हेलो एन वेलकम फेंड स्वागत है आपका मेरे चैनल आलवेस विट में दोस्तों उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे दोस्तों इस वीडियो को बनाने का खास मकसद वैसे तो आप लोगों ने पढ़ी लिया होगा थमनेल और टाइटल में की वीडियो किस से रिलेटेड है जी हाँ दोस्तों ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप लोग ये समझ सकें कि जब आप मॉनिटाइजेश के लिए अपलाई किया था और मेरा मॉनिटाइजेशन यूटूब ने रिजेक्ट कर दिया है तो वो मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि मेरा मॉनिटाइजेशन एक्चल में क्यों रिजेक्ट हुआ है उसके रहे मैं आपको अपनी स्क्रीन पे लेके जाऊंगा पूरे म सब कुछ step by step आपको बताऊंगा कि क्यों आपका YouTube जो है मॉनिटाइजेशन को रिजेक्ट कर देता है और किन-किन बातों को रखता है आपको ध्यान देखे दोस्तों मैं आपके साथ में ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो मेरे साथ हुआ वह आप लोग के साथ ना हो इसलिए मेरा फर्स बनता है कि मैं आपको इसकी पूरी गाइडलाइन समझाओं तो चलिए दोस्तों वीडियो को ज्यादा ना लंबा करते हैं मैं लेके चलता हूँ अपनी स्क्रीन पे आपको मैं आपको अपना YouTube स्टूडियो दिखाऊंगा और इसका option होगा इस पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आपको साफ साफ दिख रहा होगा चैनल में कि यूर चैनल वस नॉट असेट फॉर दी मॉनिटाइजेशन मतलब मेरा चैनल मॉनिटाइज नहीं हुआ है क्योंकि यह मेरा चैनल है वह YouTube मॉनिटाइज पॉलि को कहते हैं दोस्तों कि आपने किसी का भी यूज किया वह कंटेंट पहले जैसे मतलब किसी के चैनल से उठाके सिर्व अपने चैनल पर डाल दिया उस पर आपके लाइक वगए हैं मतलब की काफी व्यू आ गया है बट जब आप उसको मॉनिटाइजेशन के लिए अपलाई क जो पब्लिक आ रहे हैं यह भी यूटूब ने डिलीट करके 105 कर दिया है जो कि यहां पर 500 थे ठीक है दोस्तों तो अब आपको क्या करना है कि हम चेक करेंगे कि यूटूब की पॉलेसी क्या क्या है हमें किस-किस चीजों का ध्यान रखना है बिफोर अप्लाइंग दा मॉन जब हम रिव्यू करते हैं तो दोस्तो इसमें सबसे पहला पॉंट आता है मेन थीम कि आप अपने चैनल में पोई एक थीम करिए उल्टा उल्टा आपको कुछ भी नहीं करना है जो आगर आप continue रखना चाहते हैं अगर आप जिम की वीडियो बना रहे तो आप जिम बना यहें कुकिंग बना रहे तो कुकिंग का ही continue करिए ऐसा नहीं कि आपने मतलब पूरा उल्टा उल्टा कर दिया है फिर आता है आपका most viewed वीडियो कि आपकी सबसे ज्यादा देखी गई वीडियो कौन सी है तो यूटूब उसको review करता है कि उसके अंदर कुछ ऐसा harmful तो नहीं है जो आपने दिखाया हो कुछ video के अंदर और फिर YouTube उसको क्या करता है YouTube उसको check करता है कि वह YouTube policies के अंदर में आया है कि नहीं है अगर वह YouTube policies के अंदर होगा तब तो YouTube उसके side साथ में कुछ नहीं करेंगा तो यूटूब उसका सारा वाच टाइम रिव्यू और व्यू वगएरा सब जीरो कर देगा फिर थर्ड आता आपका निवेस्ट वीडियो कि आप अपने चैनल पर आपने निवेस्ट क्या बनाया निवेस्ट वीडियो कौन सी आपने बनाई है कि आपके पुराने वीडियो से मैच करती है कि नहीं करती है तो वह से रिलेटेड होना चाहिए यह नहीं कि आपने चार वीडियो पिछला बनाया है आपने ब्लॉक का चार आपने बना दिया कॉमेडी का और नए में आप बना रहें कुछ और तो वह चेक करेगा कि आपके दोस्तों कोई भी वीडियो पनाने के बाद उसको WhatsApp, Facebook, Twitter, अपने Instagram handle पे भी आपका link share कर देते हैं तो आपको यह गलती कभी नहीं करनी है आप जितना external source कम रखेंगे आपका वीडियो उतना ही अच्छा चलेगा आपको बस एक बहुत अच्छा सा SEO कर देना है टाइटल थम्नेल टैक्स अच्छे से लगा देने उसी में आपका काम हो जाएगा फिर आते हैं दोस्तों लास्ट यह दोस्तों सबसे ज़रूरी पॉइंट चार यह पॉइंट जो स्थार्ट से किया यह तो कोई भी फॉलो कर लेता है बर जो वीडियो मेंक्रव्स वीडियो मिय देटा है यह यह iconic तो video metadata कि आपका जो title और thumbnail है video का तो जो video होगा वो उसी से related होना चाहिए यह नहीं कि आपके title और thumbnail में कुछ और लिखा हुआ है और video आपने कुछ और चीज़ का बना दिया है आपको जो भी करना है आप tag section में करिए अपने tag section में tag लगाइए बट आपका जो title और thumbnail है और description है वीडियो का वह सेम होना चाहिए अगर आप कोई comedy वीडियो बना रहे तो comedy वीडियो से related होना चाहिए और अगर आप कोई technology से related बना तो technology से related उसका title और thumbnail होना चाहिए तो दोस्तों कई लोग ऐसा करते हैं कि वीडियो पर व्यूज आने के लिए कुछ भी title और thumbnail लगाते हैं तो आपको वह गलती नहीं करनी है अगर आप इन पांचों point का ध्यान रख लेते हैं और इन सब में fall करते हैं तो आपका channel जो है easily monetize हो जाएगा बट अगर आप इन पांचों point में से किसी एक में भी कुछ गलती कर देते हैं तो YouTube आपका जो monetization है वो reject कर देगा और जो आपका सपना है YouTube से पैसा कमाने का वो बिल्कुल धरा का धरा रह जाएगा तो दोस्तों मेरी आप से यह अपील है कि आप इन पर कोई गलती ना करें इन पांचों point को follow करें मेरी तरह आप गलती ना करें तो दोस्तों उमीद करता हूं कि आपक कोई वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक शेयर और कमेंट करें और अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूस सकते हैं और अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्यू सो मच